Hello guys, happy new year all of my subscribers, all of my viewers and all of my supporters. दोस्तों, जैसे कि आपको पता है 2022 एंड हो चुका है और नया साल 2023 शुरू हो गया है। तो आगे आने वाले समय में हम आपके लिए और बेहतरीन रेसिपीज लेकर आए। इसी आशा और विश्वास के साथ में जुड़े रहिएगा हमसे और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। सभी को एक बार फिर से नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ। Thank you.
चाहे पकवान हम लोग कितने ही बना लो, अगर घर में सब्जी टेस्टी ना हो तो खाने का मज़ा नहीं आता। तो इसलिए सब्जी का टेस्टी होना बहुत ही ज़रूरी है, चाहे आप जैसे भी बनाएं पर आपकी सब्जी टेस्टी बननी चाहिए। तो आज की रेसिपी में हम जानेंगे दाल का हलवा और मूंग मोठ दाल के बड़े। मूंग दाल का हलवा और मोठ दाल के बड़े और साथ में हरे धनिए की चटनी, वो भी खट्टी मीठी स्पाइसी और टेस्टी चटनी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और एकदम से ग्लेजी हलवा। जब बनता है कुछ नया घर के अंदर तो घर के बच्चों को भी ऐसा लगता है जैसे लॉटरी लग गई हो। आज तो बस लॉटरी लग गई, मज़ा आ जाएगा खाने का। तो चलिए शुरू करते हैं। मोठ दाल को भी दो घंटे के लिए भिगो कर छोड़ देते हैं और मूंग दाल को भी दो घंटे के लिए भिगो कर छोड़ देंगे। दोनों दालों को आपको अच्छे से पानी से वॉश करके भिगो करके छोड़ देना है भीगने के लिए, ताकि वो पहले वाला टेस्ट आए जो हमारी दादी नानी बनाती थी। जब दाल का हलवा बनता था, दाल के बड़े बनते थे। आजकल तो टाइम की सोटली की वजह से फटाफट में कच्चे पक्के सूखी दाल से जैसे भी बड़े रास्ता निकाल लेते हैं बनाने के लिए। फटाफट में बनना चाहिए बस, चाहे जैसा भी, पर टेस्टी तो ऐसे ही बनेगा जैसे कि हमारी पुरानी दादी नानी बनाती थी ना, वैसे ही जो बड़े होते थे जब खाने को बैठते थे तो जैसे लगता था खाते ही जाएं, पेट भर जाता था पर मन नहीं भरता था। तो ये मैंने दाल को पीस करके इसके अंदर ही मैंने नमक, मिर्च, हींग और लहसुन वगैरह मिला लिए थे और ऊपर से मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हरी मिर्च को मिक्स कर लिया है। और अब बस देर किस बात की, गर्मा गर्म बड़े निकाल लिए जाएं। तो इसको आप जैसे भी चाहे निकालें, बस टेस्ट खाने में अच्छा होना चाहिए। बनाने का तरीका, दाल भीगी हुई हो, अच्छे से मसाले मिक्स करके फिर बस आपको सीधा ऑयल में फ्राई करना है, कुछ भी नहीं है। परंतु अगर आप दाल भिगो करके नहीं बनाएंगे, बिना भिगोए, तो बस वो टेस्ट नहीं आएगा जो इन बड़ों के अंदर आया। वाह, इतनी मस्त लगे गजब के। तो घर में बच्चे बच्चों से तो रहा ही नहीं गया, उनको तो फिर कहना ही पड़ा आज तो लॉटरी लग गई है।
तो ये देखिए हमारे गर्मा गर्म बड़े बन कर के रेडी हैं। आपको मैं एक टिप्स भी बताऊंगी जिससे कि है ना एकदम से बराबर गोल गोल बड़े बन जाते हैं। तो इस तरह से आपको क्या करना है, बैटर लेना है हथेली के ऊपर, इस तरह से आपको गोल गोल एक शेप सा देना है और इस तरह से आप बना सकते हो। अगर यह आपको लुक अगर जैसा भी अच्छा लगे वैसे आप बना सकते हो, वैसे आप सीधे ही ड्रॉप डाल सकते हो, वो भी बड़े बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो लीजिए हमारे कुरकुरे से बड़े तैयार हैं। तो चलिए अब देर किस बात की, दाल का हलवा बना लेते हैं। बस गर्मा गर्म दाल का हलवा भी बहुत ही, वैसे मैंने दाल को सेक करके रखा हुआ है, मुझे बस चाशनी ही मिलाना है, पर मैं आपको पूरा शुरू से एंड तक दिखा रही हूँ कि कैसे मैंने उसको बनाया। दाल को पहले दो घंटे के लिए भिगो दिया था और जब भीग गई अच्छे से तो जार के अंदर डाल करके उसको पीस लिया। मैंने इसको हल्का सा दरदरा रखा, आप देख सकते हो ये ज़्यादा मोटी भी नहीं है और एकदम से बारीक नहीं पीसना है, उसे मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो थोड़ा सा इसको दरदरा रखा है मैंने। अब मैंने घी ले लिया है, जितना मैंने मूंग दाल लिया था ना उतना ही मैंने यहाँ पे घी लिया है। जैसे मैंने मूंग दाल लिया था आधा के जी, तो मैं आधा के जी घी डालूंगी पैन के अंदर और अच्छे से मूंग दाल को मिक्स कर लूँगी पहले। उसके बाद में मिक्स करने के बाद हम पैन को जो है गैस पे टिकाएंगे। तो इस बात का ये सीक्रेट होता है, मूंग दाल जब पीस करके आप डालेंगे ना तो क्या हो, अगर आपका घी या पैन गर्म होगा तो वो नीचे चिपक जाती है, इसलिए ध्यान रखें पहले ही घी के अंदर अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने तो ये गलती कर दी थी, मैंने क्या किया कि पैन को टिका दिया और उसको चलाया नहीं, मिक्स भी नहीं किया। तो फिर मेरी सासू माँ बोले कि ऐसे नहीं करते हैं, मूंग दाल को और घी को अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं, फिर गैस पे टिकाते हैं, तो वो नीचे नहीं चिपकता है। फिर मैंने उसको फटाफट में, क्योंकि नॉन स्टिक पैन था तो हटा भी दिया। देखिए आप अभी अभी आप देख सकते हो थोड़ा सा नीचे हल्का हल्का भी, भी चिपका हुआ है, पर ये निकल जाएगा। तो इस तरह से लगभग पाँच से सात मिनट में थोड़ा हार्ड होता है इसको चलाना सेकना। उसके बाद में तो ये बहुत अच्छे से एकदम आराम से सीखता है और सीखने में भी बड़ा मज़ा आता है कि आज तो घर पे कुछ नया बनने वाला है, कुछ अलग बनने वाला है। तो देखिए लगभग एक घंटे से सवा घंटे तक इसको रोस्ट करना पड़ता है, चाहे आप कितने भी क्वांटिटी में बनाएं। एकदम स्लो फ्लेम पे मैंने इसको सवा घंटे के लिए रोस्ट किया है। अब आप कलर देख सकते हो और एकदम सीखने के एक अच्छी सी स्मेल भी आती है, तो बहुत अच्छा सा ये सीख जाता है, कलर भी थोड़ा चेंज हो जाता है और दिखने में भी एक ये ना हल्का हल्का सा हो जाता है। इसके अंदर जो पानी का जो वज़न होता है ना वो हट जाता है। और ये देखिए इस तरह से अब अब मैं रोस्ट कर रही हूँ ना, ये बिल्कुल से प्रॉपर सिका हुआ है, एकदम से हल्का हो गया है। चलाते वक्त आप देख सकते हो किस तरह से जो मेरा स्पैचुला है वो घूम रहा है। तो जब इस तरह की कंसिस्टेंसी आ जाए तो समझ लेना कि बस दाल अच्छे से रोस्ट हो चुकी है।
तो बस अब इसके लिए देर किस बात की चाशनी तैयार कर लेते हैं और गर्मा गर्म जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी खाएँगे। अब मैं आपको थोड़ा सा नज़दीक से दिखाती हूँ। देखिए एकदम प्रॉपर सीखने के बाद क्या होता है, इस तरह की हो जाती है दाल एकदम से। ये दानेदार भी है, घी भी इसने छोड़ दिया है और बहुत ही जो पानी था सारा का सारा सूख गया है। तो अब क्या करना है, ये जो मावा है ना सारा बिल्कुल स्लो फ्लेम स्टार्ट रखेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके मावे को डालते जाएंगे और इसके अंदर अच्छे से मिक्स करने। मावे को जब तक दाल और मावा एकामेक ना हो जाए ना तब तक आपको इसको मिक्स करना है और गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो फ्लेम पे रखना है। बस यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना, बाकी तो क्या होता है चलाता है, चलाना है और सेकना है, चलाना कुछ डालना है ना तो अंदर में, बस सिर्फ चलाते रहना है कि नीचे ना चिपके इसके लिए, बस बाकी सेकना है। अब जो मावा मिलाने का स्टेज है या फिर जो चाशनी मिलाने का स्टेज होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मावे को अच्छे से आपको एकदम स्लो फ्लेम स्टार्ट रखते हुए चलाना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद चाशनी प्रिपेयर करना है। तो आप देख सकते हो गाइस, कुछ मावा मैंने ऐसे ही मिलाया था, कुछ को मैंने थोड़ा ग्रेट करके भी मिला लिया है। और अब हम इसी पैन के अंदर और चाशनी भी, भी कर लेते हैं। तो मैंने ढाई सौ एम एल पानी डाला है, आधा के जी मैंने शुगर लिया है, 500 ग्राम शुगर को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लिया। अगर आप थोड़ा मीठा ज़्यादा पसंद करते हो तो आप उसके अंदर 600 ग्राम शुगर कर सकते हो। मैंने तो जितना दाल लिया था ना उतना ही शुगर डाला है। तो दोनों को अच्छे से मेल्ट करेंगे। जब एक तार की चाशनी हो जाएगी तो हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल देंगे। तो ध्यान रखना, लगभग आपको टाइम बता देती हूँ, पाँच से सात मिनट लगते हैं चाशनी प्रिपेयर होने के लिए, और वो भी मीडियम फ्लेम पे, ना हाई फ्लेम ना स्लो फ्लेम। मीडियम फ्लेम पे तैयार कर लिया चाशनी। और अब ये थोड़ा सा फूड कलर डाल देते हैं, इसे क्या तो लुक बहुत अच्छा आता है, कलर बहुत प्यारा यम्मी सा हो जाता है हलवे का। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद अब चाशनी को चेक कर लेते हैं, आपको भी चेक करना चाहिए। और उसके बाद में आपको सारा बैटर डाल देना है। तो ये जो हमने सेक करके तैयार किया हुआ था मैंने इसके अंदर डाल दिया, अच्छे से मिक्स भी कर लेंगे और एक मिनट तक इसको अच्छे से पकाएंगे जब तक कि एकदम अच्छे से चाशनी पी करके हलवा तैयार नहीं हो जाता, एकदम ग्लेजी सा हलवा नहीं दिखेगा तब तक हम इसको पका लेंगे, लगभग एक से दो मिनट के लिए बस लास्ट इसको पकाना है। इसके बाद में आप ड्राई फ्रूट से इसको गार्निशिंग कीजिए और अच्छे से बॉल में निकालिए और फिर सबको खाने के लिए सर्व कीजिए। तो दोस्तों आज की रेसिपी कैसी लगी नए साल की, ये नई रेसिपी आपको कैसे लगी? हमने तो रात को हलवे और बड़े का एंजॉय किया। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.